पिछले वीडियो में आप java Package के बेसिक्स को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और अब इस वीडियो में थोड़ा आगे बढ़ते हुए कुछ नए चीज़ों को हम लोग देखेंगे। कुछ बातें हैं जिन्हें आप हमेशा ध्यान में रखिए। पहला, हर क्लास फ़ाइल को package के अंदर रखना कोई कंपलसरी नहीं होता। एक्चुअली प्रोजेक्ट के डिज़ाइन डिसीज़न पे ये डिपेंड करता है कि package के किसी फ़ाइल, क्लास फ़ाइल को package में रखना है कि बाहर रखना है। दूसरा, जब भी package का नाम लिख रहे हो, लोअर केस नाम हमेशा यूज़ कीजिए। यह रिकमेंडेड होता है, कंपलसरी नहीं है। और साथ में हमेशा नेमिंग रूल्स जो है उसको फॉलो कीजिए। और चलिए आगे बढ़ते हुए हम लोग Namespaces के बारे में पढ़ते हैं। java में जब भी हम लोग package बनाते हैं तो वो एक तरह का नेम स्पेस क्रिएट करता है। उसी को अभी हम लोग समझने का कोशिश करेंगे कि ये Namespaces क्या है। जैसा कि हम लोग पहले package एक बना चुके हैं ऑलरेडी ईएमपी, इसके अंदर में मेरा डेमो और एम्प्लॉय फाइल्स है। चलिए डेमो फ़ाइल में कुछ एडिटिंग करते हैं, जैसे I am from main method, और यहाँ पे मार्किंग के लिए हम लिख देते हैं कि ईएमपी package का है, इसलिए हम ईएमपी यहाँ जोड़ देते हैं। और सेम काम यहाँ करते हैं, एम्प्लॉय के अंदर में भी यहाँ जो मैसेज आ रहा है यहाँ पे ईएमपी जोड़ देते हैं, इससे पता चलेगा हमको कि ये किस package का पार्ट है। एक्चुअली हम लोग अभी दो package बनाएँगे। और चलिए इस package को कॉपी करते हैं, पूरा का पूरा टाइप नहीं करना पड़ेगा, समय बचाने के लिए हम ऐसा कर रहे हैं। और इसका नाम दे देते हैं हम package EMP1। तो ये भी क्या बन गया, एक तरह का package बन गया। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे हमको अभी चेंज करना पड़ेगा, EMP1 देना पड़ेगा और यहाँ पे हम लोग EMP1 इसमें जोड़ देते हैं ताकि मैसेज में भी EMP1 आए और यहाँ भी अपडेट कर दिए EMP1। और यही काम आप एम्प्लॉय में करिए, यहाँ भी EMP1 जोड़ देते हैं और यहाँ EMP1 दे देते हैं। तो चलिए हम लोग सब अपडेट कर दिए, लेकिन इसको अभी अब तक हम लोग कंपाइल नहीं किए हैं। कंपाइल करके हम लोग नया बाइट कोड बनाते हैं। तो कंपाइल करने के लिए सबसे पहले हम लोग कंपाइल करते हैं java सी और EMP package के अंदर में demo.java को कंपाइल करते हैं। और फिर उसी तरह demo.java जब हो गया तो उसी package के अंदर में employee.java है उसको कंपाइल करते हैं। और जैसा कि हम लोग अभी नया एक बनाए हैं package जिसका नाम है employee1, इसको भी कंपाइल करना जरूरी है। और इस employee1 के अंदर में EMP1 के अंदर में एक डेमो भी है, उसको भी कंपाइल करते हैं। यानी मेरे पास टोटल चार java क्लास अभी ऑलरेडी बाइट कोड बन चुका है। अब हमको देखना यह है कि हम लोग अभी एक काम करने जा रहे हैं, EMP के अंदर में जो डेमो है इसे हम लोग दूसरे package में एक्सेस करने का कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं EMP E, E M, ये एम्प्लॉय क्या है, तो एम्प्लॉय एक्चुअल में जो EMP1 जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं एक फाइल है, इसके अंदर का एक क्लास है ये, और इसी क्लास को हम लोग यहाँ पे लिखे हुए हैं, इसका ऑब्जेक्ट बनाए हुए हैं और इसी ऑब्जेक्ट का नाम और उसके मेथड को रेफर कर रहे हैं। यानी हम लोग दूसरे तरह से इसको ऐसे भी लिख सकते हैं EMP1 dot, और यहाँ भी लिख सकते थे E M P one dot, लेकिन ये लिखना कंपलसरी नहीं होता है। अभी हम लोग कहाँ E M P one package के अंदर में है, यहाँ भी आप देख सकते हैं हम लोग अभी E M P one package के अंदर में है, काम कर रहे हैं। अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ई एम पी जो package है उसके एम्प्लॉय का यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाएंगे। इसके लिए हम लिखेंगे ई एम पी डॉट। ध्यान रहे हम लोग ई एम पी वन में हैं और ई एम पी जो package है उसके एम्प्लॉय को हम लोग यहाँ कॉल कर रहे हैं। एम्प्लॉय यहाँ पे ई वन दे देते हैं इक्वल्स न्यू एम्प्लॉय और यहाँ पे आप ई एम पी एक्सटेंशन दे दीजिए। यहाँ एक्सटेंशन देने का मतलब क्या है कि ये दूसरे package का पार्ट है। यदि इसी package का पार्ट यहाँ था इसलिए हमको यहाँ नहीं लिखना पड़ा, लेकिन ये दूसरे package का पार्ट है इसलिए हम यहाँ लिख रहे हैं। अब हम इसके प्रिंट नेम को कॉल करने के लिए लिखेंगे E one dot print name और इसको कॉल करेंगे। चलिए अब डेमो, अभी इसमें हम चेंजेस किए हैं इसलिए इसको सेव करते हैं और फिर से दोबारा इसको कंपाइल करते हैं। किसको, ई एम पी वन के डेमो डॉट java यही है, आप ध्यान रखिए ई एम पी वन में है हम लोग, उसका डेमो java और वो चीज यहाँ लिखा हुआ है। इसको हम कंपाइल करते हैं और फिर इसको हम लोग रन करने का कोशिश करते हैं। java ई एम पी वन के अंदर का जो डेमो है इसको रन करते हैं। रन करने समय यदि सब करेक्ट रहेगा तो देखिए क्या हो रहा है। I am from main method E M P one, ये जो कि इसी का है, यहाँ पे इसी का पार्ट है डेमो का, यहाँ देख सकते हैं आप, इसमें लिखा हुआ I am from main method E M P one, ये मैसेज आउटपुट आ रहा है। उसके बाद आ रहा है अभिमन्यु ई एम पी वन का, मतलब इसी package का, और एक आ रहा है अभिमन्यु ई एम पी जो कि कहाँ का है, तो ये इस package का पार्ट है। एम्प्लॉय में आकर के देखिए अभिमन्यु ई एम पी लिखा हुआ है, ये ई एम पी package का पार्ट है। आप देख सकते हैं ये ई एम पी वन package का भी यहाँ पे आउटपुट आ रहा है, ई एम पी का भी आ रहा है। यानी ये जो हम लोग यूज कर रहे हैं यहाँ पे ई एम पी वन package के अंदर में ई एम पी को यूज कर रहे हैं, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग Namespaces बोलते हैं। यानी जब भी हम लोग इसको फुल्ली नेम दे देते हैं तो ये क्या बन जाता है, एक तरह का Namespaces बन जाता है। तो आप इस वीडियो में पढ़े कि कैसे हम Namespaces का यूज करके किसी दूसरे package को हम लोग किसी दूसरे package में यूज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं उसके मेथड्स को। उम्मीद है आप ये समझ गए होंगे। Thank you.